Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आप एक किसान हैं और आप अपना kisan credit card यानी कि kcc बनवाना चाहते हैं तो आप अपना kcc kisan credit card कहां से बनवा सकते हैं और कितना पैसा इसमें आपको सरकार की तरफ से मिलता है और क्या लाभ आपको kisan credit card का मिलता है, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो आप वीडियो अंत तक देखिएगा और क्या डॉक्यूमेंट आपके इसमें लगेंगे। केंद्र सरकार की तरफ से किसानों के लिए कई तरह की योजनाएं चलाई हुई हैं, जिसमें किसानों को फ़ायदा भी हो रहा है और उन्हें लाभ भी मिल रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के लिए खास प्लान बनाए हैं और सरकार बना रही है। वित्त मंत्री श्री सीतारमण जी ने किसानों की आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए खास दिशा निर्देश बैंकों को दिए हैं। इसके तहत सरकारी बैंकों को कहा गया है कि सभी किसानों का kisan credit card बनाया जाए और उन्हें आसानी से लोन उपलब्ध कराया जाए। जो देश की वित्त मंत्री जी हैं सीतारमण, उन्होंने सभी सरकारी बैंकों को खास दिशा निर्देश दिए हैं कि सभी किसानों का credit card बनाया जाए और उन्हें आसानी से लोन उपलब्ध कराया जाए। कैसे बनवा सकते हैं kisan credit card और कैसे करें आवेदन। अगर आप एक किसान हैं और आप kisan credit card बनवाने के इच्छुक हैं तो आप अपने नज़दीकी बैंक शाखा में जाइए, वहां जाकर आप अपना आवेदन कीजिए। आवेदन के साथ आपको कुछ डॉक्यूमेंट लगाने होंगे, जैसे आपका आधार कार्ड, दो पासपोर्ट साइज के फ़ोटो आदि दस्तावेजों की आपको ज़रूरत पड़ेगी। इसके अलावा आपको बोई हुई फसल की जानकारी देनी होगी। देखिए, अगर आप अपना kisan credit card बनवाना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी बैंक की शाखा में जाइए, वहाँ पर जाने के बाद आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के साथ आपको आधार कार्ड लगाना है, दो पासपोर्ट साइज के फ़ोटो और जो फसल आपने अपने खेत में या अपनी ज़मीन में बोई है उसकी जानकारी आपको देनी होगी। kisan credit card के ज़रिए किसानों को पाँच साल की अवधि के लिए तीन लाख रुपए का लोन सरकार की तरफ से मिलता है और यह लोन बहुत ही आसान ब्याज दरों पर दिया जाता है। kisan credit card के ज़रिए लिए गए पैसे पर सरकार की तरफ से सब्सिडी भी दी जाती है, जिससे आपको आमतौर पर बहुत कम ब्याज देना पड़ता है।
अगर आप kisan credit card बनवाते हैं तो इसकी अवधि पाँच साल होती है और पाँच साल के लिए आपको तीन लाख रुपए का लोन दिया जाता है और इस लोन पर आपको बहुत ही सस्ती ब्याज दर देनी पड़ती है, यानी कि आपको बहुत ही कम ब्याज दर पर यह लोन उपलब्ध कराया जाता है सरकार की तरफ से। और kisan credit card से आप जो पैसा लेते हैं, सरकार उस पर सब्सिडी भी देती है। जैसा कि अगर आप साल भर के अंदर अपना लोन जमा करते हैं, अगर आपने तीन लाख रुपए लिया है और आप साल भर में इस लोन को जमा करते हैं तो इसमें अगर आप एक साल के अंदर जमा करते हैं तो आपका जो ब्याज होता है उस पर सरकार की तरफ से सब्सिडी भी दी जाती है और यह लोन बहुत ही आसानी से किसानों को मिल जाता है। तो अगर आप भी अपना credit card बनवाने के इच्छुक हैं तो आप अपने नज़दीकी बैंक शाखा में जाइए, वहाँ से आप आसानी से अपना credit card यानी कि kcc बनवा सकते हैं और आप लाभ ले सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।